हिंदुस्तान में लोकसभा चुनावों का आगाज़ हो चुका है। Jammu कश्मीर में भी लोग बहुत ही बेचैनी से इंतज़ार कर रहे थे Jammu कश्मीर में इलेक्शंस होने का। हालांकि वो लोकसभा इलेक्शंस हो रहे हैं, पर Jammu कश्मीर की एक उभरती हुई पार्टी डीपीएपी यानी कि डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव आज़ाद पार्टी, उन्होंने भी अपने जो लोकसभा कॉन्स्टिट्यूंसी के प्रत्याशी हैं उन्हें चयन कर लिया, उनका चयन कर लिया है। उधमपुर लोकसभा कॉन्स्टिट्यूंसी की अगर बात करें तो डीपीएपी से फॉर्मर मिनिस्टर GM Saroori साहब जो हैं वो इलेक्शन लड़ रहे हैं इस कॉन्स्टिट्यूंसी से। उनसे एक खास मुलाकात करते हैं और आइए जानते हैं कि इलेक्शंस के दौरान पे वो क्या उनकी स्ट्रेटजी रहेगी और इलेक्शंस के बाद जब वो जीतते हैं उसके बाद उनकी क्या सोच है इसको लेके। तो सर, JK news today में आपका स्वागत है।
बहुत शुक्रिया आपका।
तो सर, पहला सवाल तो मेरा आपसे रहेगा, शायद आज़ाद साहब ने तो अपनी एक रैली में अनाउंस कर दिया था कि उधमपुर कॉन्स्टिट्यूंसी से आप ही कंटेस्ट करेंगे इलेक्शन, और ऑफिशियली कंफर्मेशन जो है वो कल ही हुआ है। लेकिन आ, आपको कहीं ना कहीं आपको पहले से पता था कि आप लड़ने वाले हैं या आज़ाद साहब से आपकी कोई बात हुई थी इस पहले इस, इसके बारे में?
देखिए, पार्टी का फैसला होता है। जब पार्टी ने कोऑर्डिनेशन करके सब पार्टी के अहदेदारों ने फैसला किया तो हमारे चेयरमैन जनाब गुलाम नबी आज़ाद साहब ने मुझे टिकट दी और मुझे लड़ने के लिए कहा। जब उनका हुक्म हुआ तो मैं तैयार हुआ लड़ने के लिए। तो और कल हमने नॉमिनेशन फार्म्स जो है वो कठुआ में भर दिए और उसके बाद एक बहुत बड़ी रैली को संबोधित किया गुलाम नबी आज़ाद साहब ने और मैंने, हमारे बाद सारे सीनियर लीडर्स ने।
जी। तो सर, आ, क्या स्ट्रैटेजी है इस इलेक्शन के दौरान में आप आ, लोगों के बीच में जाएंगे, क्या आप आ, जो डीपीएपी है वो क्या किस तरह के मुद्दों पे बात करेगी?
देखिए, मैं पिछले 20 साल से मैं इलेक्शन लड़ रहा हूँ, एमएलए हूँ, मिनिस्टर था मैं, उसके बाद कैबिनेट मिनिस्टर भी रहा मैं, तो बहुत सारे ओहदों पे रियासत Jammu कश्मीर में रहा मैं। हमारे लिए कोई नई चीज़ नहीं है, हम जानते हैं कैसे इलेक्शन लड़ना है, कैसे नहीं लड़ना। हमारा जो मकसद और मुद्दा जो गुलाम नबी आज़ाद साहब का मंशूर है वो ये है कि स्टेटहुड को वापस लाना, लोगों को यहाँ पे जो ज़मीनें उनसे छीनी गई, जिसके लिए हमने बड़ा प्रोटेस्ट किया पूरी रियासत Jammu कश्मीर में कि जो स्टेट लैंड है या अगर रोशनी की लैंड है या जो 20-20 50-50 साल से जंगलात की वो सफ़ेद ज़मीन है जिसमें जंगलात नहीं है, वो ज़मीन लोगों के कब्ज़े में है, वो दोबारा हमारी सरकार बने, गुलाम नबी आज़ाद साहब चीफ मिनिस्टर बने तो वो ज़मीन जो है वो एक्ट बनाया जाए 35 ए के तहत उसको बनाया जाए ताकि उन लोगों को ज़मीन दोबारा वापस दी जाए और रोशनी एक्ट को दोबारा लाए। उसके साथ साथ जो ये जो गरीब लोग हैं जिनको आज स्मार्ट मीटर लग रहे हैं, बाकी चीज़ें हैं, गरीब लोगों को बिजली जो है वो एक एक बल्ब होता है, दो दो बल्ब होते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, उनको बिजली फ्री दी जाएगी। और बाकी जो अमीर है तो उनको तो किराया पूरा देना चाहिए, देना पड़ेगा। और साथ में जो डेली वेजर्स हैं उनको परमानेंट किया जाएगा। जो हमारे एस पी ओज़ हैं जिनको, जिनका कोर्ट में केस चल रहा है, उनका हमारे वक्त में तो पूरा पैसा मिल रहा है, बाद में उन्हें कम किया गया, उनको रेगुलराइज़ किया जाएगा। एक बासठ हज़ार डेली वेजर्स को रेगुलराइज़ किया जाएगा। उसके साथ साथ इलाके में पूरे हमारी पूरी Jammu Kashmir और पूरी मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी में जो कठुआ, उधमपुर, डोडा है, बिजली का, पानी का जो समस्या लोगों को उसको पूरा किया जाएगा। स्कूलों में टीचर्स दिए जाएंगे जो आज नहीं है। अस्पताल जो है जहाँ डॉक्टर नहीं है उनको पुर किया जाएगा, उन पोस्टों को पुर किया जाएगा। रोड जो है जहाँ रोड बनाई जाती है कंपनसेशन नहीं है, उसके बारे में लड़ेंगे कि वो कंपनसेशन उन लोगों को दिया जाएगा। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट किया जाएगा, ख़ास करके नया रोज़गार। ये सब रोज़गार गवर्नमेंट तो नहीं दे सकती है, मगर कम से कम जो हर कॉन्स्टिट्यूंसी में एक नए डेस्टिनेशन टूरिज़्म के खुलेंगे। जैसे kashmir में टूलिप जनवरी में बना तो टूरिस्ट जून में आता था, अब टूरिस्ट उसकी वजह आज़ाद साहब के दिमाग लगाने से वो टूरिस्ट जनवरी में आने लगा। इसलिए अगर हम हर कॉन्स्टिट्यूंसी में जैसे कठुआ में, उधमपुर में, डोडा में, रा, रामबन में, किश्तवाड़ में, अपने में कॉन्स्टिट्यूंसी की बात करूं या पूरी स्टेट में, हर कॉन्स्टिट्यूंसी में एक टूरिज़्म डेस्टिनेशन बनाया जाएगा। नए नए जगह जो है तलाश की जाएगी। बेहतरीन जगह हमारे पास गुलमर्ग और पहलगाम से भी अच्छी है, बाहर के लोग आ सकते हैं, टूरिस्ट आ सकते हैं। जब उससे हमारी माली हालत ठीक होगी और हमारे नौजवानों को रोज़गार खुद पैदा होगा, खुद वहाँ वो उसको बढ़ सकते। जैसे आज नौजवान हमारे ड्रग्स की तरफ जा रहे हैं, उसकी भी रुकावट क्या है, उसकी वजूहात क्या है? वजूहात उसकी ये है कि उनको रोज़गार नहीं, वो बेकार है। पीएचडी कर कर के, मास्टर ग्रेड कर कर के, बीए एमए पास करके, इंजीनियरिंग बीटेक करके लोग दर बदर हैं। आज हमारे एनवाईसी जो दर बदर, आज हमारे ये जो डॉक्टर्स हमारे एनएचएम के डॉक्टर, उनको पंद्रह पंद्रह साल से भी रिकग्नाइज़ किया गया, जबकि रूल कहता है कि सात साल के बाद, जब आज़ाद साहब चीफ मिनिस्टर थे, जिन लोगों के सात साल हुए थे उनको परमानेंट किया गया था। आज उनको पंद्रह बीस बीस साल से नहीं किया जा रहा है। ये सारी खामियां जो वो सरकार की हैं, क्योंकि अवामी सरकार नहीं है। और जो जो इस वक्त कमिश्नर, सेक्रेटरीज वगैरह जो हैं, उनको मालूमात नहीं Jammu Kashmir का, इनका पता ही नहीं Jammu कहाँ है, kashmir कहाँ है। वो कहते हैं Jammu का शहर और kashmir का शहर जो यही सारा Jammu Kashmir में। Jammu Kashmir जो है वो बहुत बड़ा एरिया है और आपको मालूम है कि अगर देखा जाए इसकी सरहदें पाकिस्तान से मिलती हैं, चाइना से मिलती हैं, हिमाचल से मिलती हैं, उधर लिहाजा ये बहुत बड़ा एरिया है। इसमें दिमाग वाला आदमी होना चाहिए, उसको होना चाहिए जिसको सारा पता। उसके लिए गुलाम नबी आज़ाद की शख्सियत है, बेहतरीन शख्सियत, जिसको हर चीज़ का पता, जिन्होंने रियासत Jammu में मनरेगा शुरू किया, सौ दिन का रोज़गार, आज तो बीस दिन पच्चीस दिन मिल रहे हैं। इतने मतलब लोग खफा हैं कि आप सोच नहीं सकते हैं। इसलिए गुलाम नबी आज़ाद साहब रियासत के चीफ मिनिस्टर होंगे इंशाअल्लाह। लोगों की तड़प है, लोग बदलाव चाहते हैं। इसी तरह बदलाव हमारे कठुआ उधमपुर में भी चाहते हैं कि एक एक एमपी साहब थे वो दस साल रहे तो किया नहीं कुछ, फिर दूसरे रहे उसको भी आज लोग जवाब दे रहे हैं। इसलिए एक मुतबादिल जो है गुलाम नबी आज़ाद साहब उसकी पार्टी और GM Saroori उनको मुतबादिल मिला है। कल भी आपने देखा कठुआ में हमने कितनी बड़ी रैली की जिसमें हमने चनाब वैली का कोई बंदा नहीं लाया था। इसलिए नहीं लाया था कि हम देखेंगे यहाँ के लोगों की गुलाम नबी आज़ाद साहब की क्या मोहब्बत है। तो उनने काफ़ी जोश जज्बा दिखाया और पूरा मंडाल भर गया। तो इसकी वजह यही है कि लोग चाहते हैं बदलाव और लोग गुलाम नबी आज़ाद साहब को और मुझे चाहते हैं।
तो सर जैसे आप बात कर रहे थे, आपकी अगर कॉन्स्टिट्यूंसी की बात कर रहे हैं तो उसमें दस साल से जो एमपी हैं जितेंद्र सिंह, क्या आप उनको चुनौती मानते हो इस समय?
देखिए, चुनौती होती है अगर किसी ने कोई काम किया हो, वो लोग फैसला करेंगे। अगर काम किया होगा तो चुनौती है, अगर नहीं किया होगा तो चुनौती कुछ नहीं है। लिहाजा फैसला उन्नीस तारीख को लोग बाल्टी का बटन दबा के ही फैसला करेंगे।
तो सर अगर आपकी पुरानी फॉर्मर पार्टी की बात की जाए, उन्होंने वहाँ से लाल सिंह को खड़ा किया है, उनको खड़ा किया है, तो आपको क्या लगता है कि वो किस हिसाब से वहाँ पर रहेंगे, उनकी उनकी उनके जो पोजीशनिंग है वहाँ पे किस तरह से कांग्रेस ने की है?
ये लाल सिंह के साथ तो हमारा कोई मुकाबला है ही नहीं, हमारा मुकाबला डायरेक्ट BJP के साथ है। लाल सिंह के जो कारनामे हैं वो मैं इजहार में किसी की शख्सियत पे दाग नहीं लगाना चाहता हूँ। लाल सिंह की शख्सियत को दुनिया जानती है, कितनी पार्टियां चेंज की, क्या क्या कारनामे किए। लिहाजा मैं उस पर नहीं ज़्यादा कहूँगा। मैं यही कहूँगा लोगों के साथ पूरी पिक्चर है, पूरी किताबें हैं, वो खोली हुई हैं, वो लोग उस पर ज़रूर देखेंगे और उसके बाद हमें वोट देंगे।
सर एक आखिरी सवाल आपसे करना चाहूँगा, आप जब यहाँ पे लोकसभा कॉन्स्टिट्यूंसी के चुनाव के बाद अगर आप जीतते हैं तो आपका पहला मुद्दा पार्लियामेंट में जाके क्या होगा और किस क्या आप अलायंस करना चाहेंगे पार्टी के साथ या गवर्नमेंट के साथ?
देखिए, हमारा किसी के साथ अलायंस है ही नहीं। इसका कॉन्स्टिट्यूंसी उधमपुर कठुआ तो कोई है ही नहीं। हमारे यहाँ दबदबा जो है गुलाम नबी आज़ाद साहब का है। चिनाब वैली तो उनका घर है। कठुआ और उधमपुर में उन्होंने इतना काम किया है कि जिसकी बात नहीं है। जितनी सड़कें कठुआ उधमपुर में जो बनाई वो सारी आज़ाद साहब ने बनाई और उनका कंपनसेशन भी रोड का दिया। आज कंपनसेशन भी नहीं है। जितने स्कूल बनाए, कितने कॉलेज बनाए, कितनी ये जो आपके मेडिकल कॉलेज बनाया है, इंफ्रास्ट्रक्चर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, और उसके बाद जो स्कूलों की मरम्मत, अस्पतालों की मरम्मत, कॉलेजों की मरम्मत, और आशा वर्कर तेरह लाख आज़ाद साहब ने लगाए, आंगनवाड़ी वर्कर, आंगनवाड़ी सेंटर कितने दिए, उसके बाद दस साल में हमें एक सेंटर भी नहीं देखा। ये छोटी का छोटा काम है। तो इतना काम जो पुल बनाए हैं, ब्रिजेस इतने बनाए हैं, वो आज़ाद साहब के वक्त में सारे बने। उसके बाद दस साल में हमें कोई चीज़ देखने को नहीं मिली है। लिहाजा लोग जो है गुलाम नबी आज़ाद साहब को आज वोट करेंगे, मन से करेंगे।
अब जनता से कुछ कहना चाहते हैं कि आखिरी मैसेज जो उनको देना
मैं यही मैसेज करता हूँ कि गुलाम नबी आज़ाद साहब और गुलाम मोहम्मद सरूरी जो डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव आज़ाद पार्टी के उम्मीदवार हैं, उन्हें उनका निशान बाल्टी और उन्नीस तारीख को बगैर मज़हब मिलत डेवलपमेंट के नाम पे वो हमें वोट करेंगे और बाल्टी का बटन दबा के गुलाम नबी आज़ाद साहब और मुझे जो है पार्लियामेंट में भेज देंगे।
शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो ये थे GM Saroori साहब और इन्होंने अपने जो पॉइंट्स हैं वो रखे कि किस तरह से ये चुनाव में रखेंगे और चुनाव के बाद इनके क्या इरादे हैं। इसी तरह की और ख़बरों के लिए और अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए JKnews.